हेलो बच्चो तो आज हम कर रहे हैं क्लास 10 का एक्सरसाइज नुमबर 3.6 का 1st का 2nd बार्ट तो जैसा कि बच्चो ये दो सवाल हमारे पास है तो हम इसमें सबसे पहले चीज यहां पर लिख सकते हैं माना माना लिखेंगे तो माना का मतलब हो जाएगा कि हम एक बटे वर्ग्मूल X को हम मानेंगे A और दूसरा एक बटे ये जो है वर्ग्मूल Y को हम मानेंगे B ठीक है बच्चो तो इससे हमें यहां समीकरन जो है मिलेगी वो ये मिलेगी बच्चो दो A तीन B और बराबर में दो यह मिलेगी और दूसरी हमें मिलेगी दूसरी जो है वो मिलेगी हमें चार A माइनस नो B और बराबर माइनस A तो यह मिलेगी बच्चो हमें यहाँ पे तो इसका मतला पे जो है यह होगा कि अब हम करेंगे उनको use करेंगे ठीके बच्छो तो ये हमारी जो है सवाल अब ये वाला यहां से इसको बिटा के अब हम यहां से अपना ये वाली जो रकम है इनको लेंगे ठीके बच्छो तो इनको लेना है हमने यहां से सबसे पहले हमारे पास जो ये रकम आई है पहली जो रकम है वो आई है 2A दूसरी जो रकम है वो आई है 3B और बराबर में आया है 2 दूसरी जो रकम है वो है 4A माइनस 9B और बराबर माइनस 1 इसमें क्या होगा बचो इसमें कोई विधी का नाम अगर आपको नहीं दिया गया है तो आप इसको यहां पर simple विधी जो होती है वो होती है विलोपन विधी तो आप इसको विलोपन विधी से कर सकते हैं below पर भी ती सबसे पहले इसमें क्या काम होता है कि हमारी first रग में दोनों आती है same तो चाहे तो दिखो ये भी आ सकती है लेकिन अगर ये ही करते हैं बैसे तो जदा तर हम तो इसमें क्या करना है बचो सबसे पहले हम इसमें 2 से कर देंगे इसमें multiply तो कितना हो जाएगा ये बनेगा दो दूनी चार A, ये बनेगा दो तिया छे B, और बराबर में दो दूनी चार, ये बन गया, उसके बाद यहाँ पर ये आ जाएगा चार A, माइनस नो B, और जी बराबर में माइनस एक, अब इनके साइन चेंज गरने हैं हमने, अगर ये प् प्लस का और माइनस का है तो प्लस का अब देखो ये प्लस का ये माइनस का दोनों कैंसल और 9 और 6 इतने हो गए है बच्चो और 9 और 6 हो गए है 15 भी हो जाएगा और यहाँ पे 4 और 1 5 हो जाएगा ठीक है बच्चो तो यहाँ से अब हमने भी को बाहर निकाल लिया है तो यह हो जाएगा पांच एकम पांच और पांच ये पंद्रा तो बी का जो मान है वच्छों वो हमारे पास आ गया है एक बटे तीन तो यहां से हमको भी मिल चुका है एक बटे तीन अब इस बी को हमने जो है रखना है किसमें फर्स्ट या फिर अपना सेकंड में भी इसको रख सकते ह हैं तो हम इसको रख देते हैं अपने सेकंड में रख देते हैं तो सेकंड में रखते हैं तो देखो हमें क्या मिलेगा तो सेकंड में रखते हैं अगर हम बी की वैल्यू तो सबसे पहले बच्छों हमारे पास है चार ए नो बी माइनस का एक अब क्योंकि बी की वैल्यू हमा टीन से नो केंसिल हो जाएगा, टीन तीन नो, ठीके बच्चो तो कट जाएगए इससे तो 4A-3-1 आजाएगा फिर उसके बाद हमने क्या करना है, यहां पे पहले 4A, यह जो 3 है, इसको यहां लिजाएगे, soorी, तो यह जो 3 है, इसको यहां लिजाएगे तो यह किसका हो जाए बच्छव का हो जाएगा धीक है वच्छ्ड्रु से बराबर Costa ४ तो यहां से हमने क्या कर लेना है A Northeast कि इसको कट कर देंगे तो एक यहां प्याओ जाएगा एक बटे एक बटे दो आजाएगा ठीक है बचो तो हो को यह से ए और बी मिल गहाशा है अब हमारा काम क्या है बचो इसमें अब इसमें हमारा काम है बचो जू हमारे पास वैल्यूस आई है वो वैल्यूस कौनसी है सबसे पहले हमारे हमने जो यहां पर माना था कि एक बटे अंडरूट एक्स को हमने माना था ए जो हमारे पास आया था एक बटे दो ठीक है बचो और दूसरा जो हमारे पास आया था एक बटे वर्गमूर वाई कि जिसको हमने भी माना था वो था एक बटे तीन तो इस तरीके स अब इसको आगे देखो हमने क्या करना है तो आगे इसको चाहें तो आपका अंसर ये भी हो सकता है चाहें तो आप इसको अपना इसको भी अंसर लिख सकते हैं लेकिन अगर आप इसको आगे ये जो हल करना चाहें तो इसमें आप इसको ऐसे कर सकते हैं इसके नीचे एक लगा तो इसमें हमारा आंसर ये आजाएगा A बराबर एक बटे दो और B बराबर एक बटे तीन तो ये हैं बच्चों हमारा आंसर Done